इनको तो मैं समस्ता हूँ कि चुलू पर पानी में डूब के मर जाना चाहिए फिल्म को देखने के बाद मैं बहुत निराश हुआ हूँ और मुझे लगा कि मैं क्यों देखने गया फिल्म मुझे बिल्कु पसंद नहीं आई पिक्चर किसी भी एंगल से मुझे बिल्कु पसंद नहीं आई पिक्चर किसी भी एंगल से सर मुझे ये पूछे कि क्या पसंद आया उसमें मतलब है कि सिर्फ दो चीजे मैं बोल सकता हूँ कि पसंद आई मुझे पिक्चर में एक तो थोड़ा बैग्गरांड मुजिक पसंद आया उसका मुजिक थोड़ा ठीक था दूसरा सिनेमेटग्राफी अच्छी थी पस यह जो दो चीजें अच्छी लगी बाकी कारेक्टराइजेशन से लेके फिल्म के जो एक्जेक्यूशन था फिल्म के सीन्स थे फिल्म के सिचुशन सी सब मतलब है कि इनका कोई सर पाऊ नहीं था मैं यही काऊंगा सब अब मुझे नहीं समझ में आया कि यह क्यों बनाई किसके लिए बनाई किसको दिखाने के लिए बनाई है I don't think even बच्चों से लेके audience से लेके जो modernism की बात करते है वो यह कोई modern film भी नहीं है किस एंगल से modern है टैट्व बनाने से picture modern हो जाती ही क्या या वो आज की जो hairstyle है विराट कोली साफ करते है जो यहां पर तीन लाइने कर दी है से वो से modern हो जाती ही picture I don't know what they are trying to say such a big movie I had a lot of expectation from this movie मुझे रगा था कि जरूर लोगों बात कर रहा है पर कुछ तो होगा अस movie में क्योंकि क्या है कि मुझे press snap काफी contact करके बात करने कोशिश कि मैंने कोई statement मैं नहीं दूँगा जब तो कि मैं picture नहीं देखूँगा picture देखने के बाद में मेरे को तो शरम आई कि मैं क्या statement दो इसको लेके मतलब है कि चलिए मेरी बात छोड़ी है मैं तो इस profession से हूँ इस character में one of the character में निभा चुका हूँ पर जो थेटर में लोग बैठे हुए थे मेरे आस पास में उनकी reaction में बहुत खराब थे इस अफसेट आब आवट वाचिंग दे मूवी दो लेडिज बैठी थे हो और कहरे ही थे एक दूसर से चलो उठके चले क्या बकवास देख रहे हूं दूसरी लेडिन उसको समझाया कि चलो कोश नहीं विजुल एफेक्स जो है वो ही देख लेते हैं बाजू में बैठा हुए एक आदमी दूसर अपने किसी साथी से बात कर रहा था और खहरा था किया उल्टा सीजर दिखा रहे हैं रामाइंड के नाम पर आप सोचिए और जबकि उन्होंने बहुत क्लियर डिस्क्लेमर में लिखा हुआ था कि बालमी की रामाइंड से इस्पा होने के नाते मुझे लगए कि मैं पड़ा फाड़ दूँ मुझे लगता है कि हनुमान जी की सीट रखी है सारी सीट है हनुमान जी देखके मतलब है सर बीटते होंगे किस तरह के डायलोग मुझसे बुलवा रहे हो एक मेरे क्यारक्टर से हनुमान जी हमारे यहाँ पे बड़े-बड़े मंदिर हैं, उनका बहुत पूजा जाता है, कैसे वो बोल सकते हैं इस तरह की बाते हैं, उनको सोचने से पहले जरावी ख्याल नहीं आए कि इस तरह की डायलोग हम हनुमान जी की कैरेक्टर के साथ बुलवा रहा है, या फिर मेगनाद भी बहुत हुश्यार मेरे ख्याल से कैरेक्टर रहा है, रमाइंड का, उससे कह रहा है अबे चल निकल ले, या आप बंबी या फुटपाती लैंग्विच कहलवा रहे हैं आप उससे, या रावन जैसा ग्यानी आदमी लोहा पीट रहा है, आप सोचिए, लोहा रहा है क्या वो, या वो बोल रहा जुड़ता है, या चिल आई वापस हो जाता है, क्या कपड़ा, कुछ भी कर लें, एक बाद जो डैमेज हो गया, हो गया, पर इन्हों ने ये डैमेज क्यों किया, क्या सोच के किया, मौडर्न आपने बनाना था है, मौडर्न के बहुत से और तरीके हैं, रादर दिन इस तरीके से मौडर्न बनाने की कोशिश कर रही है, आप ये बताइए कि आज भी अगर आप किसी भी हनुमान जी के मंदिर में चले जाएए, यंग्स्टर जाते हैं, वहाँ पे टीका लग तो अब प्लाइट में आप पहली दूसरी बार अगर पहली बार जा रहे हो थोड़ा सा नर्वसनेस होती है, वह हनुमान चाली सा पढ़ रहते है फ्लाइट के अंदर, आप सोचिए कितनी श्रद्दा है हनुमान जी के प्रती, उसको आप इस तरह की मौक्री कार, I don't know why, इ जाफ जिस जाफ इस तरह कितनी शर्द hetरा, I don't know why, झ разрまぁ यह है वह है।